नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। आज class टू है beginners के लिए और आज मैं आपको बताऊंगी कि हमें कपड़ा किस तरीके से रखना होता है। इससे पहले class वन मैंने स्टार्ट की थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि सिलाई के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है हमें। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लीज़ वो वीडियो ज़रूर देख लें। और आज सेकंड class में मैं आपको बताऊंगी कपड़े के बारे में, सारी जानकारी आपको दूंगी कपड़े से रिलेटेड, किस तरह से हमें कपड़ा रखना होता है, कौन सा कपड़ा लेना होता है, लंबाई चौड़ाई अरज किसे कहते हैं, वो सब आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। तो ये देखिए आप, मेरे पास इस तरीके से ये कपड़ा है, ये देखो आप, ठीक है। और ये जो कपड़ा है ये कॉटन का है। और सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि अगर आप बिगनर हो तो आपको हमेशा कॉटन का कपड़ा ही यूज़ करना है, उसके अलावा आपको और कोई कपड़े पर सिलाई स्टार्ट नहीं करनी है, क्योंकि कॉटन का जो कपड़ा होता है उसमें सिलाई बहुत अच्छे से आप सीख सकते हो और जो फिनिशिंग होती है वो बहुत अच्छे से आती है। इसके अलावा जितने भी कपड़े होते हैं जैसे जॉर्जेट है या सिल्क है या कोई भी कपड़ा है, वो थोड़ा फिसलता है तो आपको वो कंट्रोल करने में थोड़ा मुश्किल होगा और उसमें जो stitching जब आप करोगे तो उसमें फिनिशिंग आपकी अच्छे से नहीं आएगी। तो आप जब परफेक्ट हो जाओगे उसके बाद आपको दूसरा कपड़ा यूज़ करना है, उससे पहले आपको हमेशा कॉटन के कपड़े पर ही सिलाई करना सीखना है। कॉटन के कपड़े पे जब आप सिलाई करोगे, एक तो ये इधर उधर खिसकता नहीं है, ठीक है, फिसलता नहीं है, और जब आप इस पर cutting करते हो और कोई भी डिज़ाइन बनाते हो तो ये आपको बहुत ही फिनिशिंग आ जाती है। तो अगर आपको फिनिशिंग चाहिए अपने काम में, अपने कपड़े में, तो आपको हमेशा कॉटन के कपड़े पर ही सिलाई करना स्टार्ट करना है। बहुत सारे मेरे पास कॉमेंट आते हैं कि हम अपनी सिलाई में फिनिशिंग कैसे लाएँ, तो फिनिशिंग लाने का केवल और केवल एक ही तरीका है, वो है प्रैक्टिस। आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे, जितना ज़्यादा आप सिलाई करोगे, उतनी ही आपके काम में फिनिशिंग अपने आप ही आती जाएगी। अगर आप चाहते हो कि पहली बार आप बनाएं फिनिशिंग आ जाए, ऐसा तो नहीं होगा। आपको कम से कम आपको स्टार्ट करना है, कोई भी पुराने कपड़े हो, अगर आपको बिल्कुल भी stitching नहीं आती है तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको सिलाई करना सीखना है। मशीन पर कोई भी कपड़ा रखें, ठीक है, और उसमें लाइन बनाएं और उसमें सीधी सीधी सिलाई करना स्टार्ट करें। तो यहाँ से आपको स्टार्ट करना है। जब सीधी हो जाए तो फिर इस तरीके से थोड़ा थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा इस तरीके से आपको सिलाई करनी है। जब उसमें फिनिशिंग आ जाए फिर आप अपने cutting वगैरह करना शुरू कर दें। तो धीरे धीरे ही फिनिशिंग आएगी, एकदम से फिनिशिंग नहीं आती है। तो अब देखिए कपड़े के बारे में मैं आपको बताऊंगी। ये मेरे पास कपड़ा है और ये जो कपड़ा है ये देख सकते हो आप, ये जो किनारे वाली साइड है यहाँ पर और उधर भी किनारे वाली साइड है, ठीक है। ये जो किनारे वाली साइड होती है ये वाली, ये चौड़ाई वाली साइड है हमारी ये, हमेशा चौड़ाई की साइड में किनारी हमारी हमें यहाँ पर मिलती है, ठीक। तो ये हमारी चौड़ाई वाली साइड होती है और इसे ही हम अरज भी बोलते हैं कपड़े का। जैसे कई बार मुझे पूछा जाता है कि कपड़े का अरज हम किसे बोलते हैं, तो चौड़ाई वाली साइड को ही हम कपड़े का अरज बोलते हैं। और ये जो लंबाई वाली साइड है, ये लंबाई वाली साइड होती है जो कि काफ़ी लंबी होती है। देखो मैंने टू फोल्ड ऐसे कपड़े को कर रखा है। अगर हम लंबाई की साइड में देखें तो ये देखो, ये जो किनारी वाली साइड है, इससे सीधा सीधा ये लंबाई कपड़े की बहुत ज़्यादा होती है और चौड़ाई इसकी फिक्स होती है। और डबल अरज वाली भी होती है, उसमें क्या होता है, चौड़ाई जो होती है वो ज़्यादा होती है, है ना। तो इस तरीके से हमारा कपड़ा होता है। तो ये समझ में आया आपको? तो ये है चौड़ाई और ये है इधर से लंबाई, ठीक है। तो पहली बात ये रही। अब दूसरी बात, हम कपड़ा किस तरीके से रखते हैं। अब ये देखिए, आपको जब भी रखना होता है, cutting करना होता है, तो लंबाई की साइड से आपको कपड़ा रखना है। तो ये देखो आप यहाँ से, ये जो हमारा कपड़ा है, हमारी ये चौड़ाई है और इधर की साइड से लंबाई है। तो हम कपड़ा रखते हैं ऐसे, इस तरीके से। अगर आपका साइज़ कम है तो आपको इस तरीके से रखना है और तब आपको यहाँ से निशान लगाने शुरू करने हैं, ठीक है। और अगर आपकी चौड़ाई ज़्यादा है तो आप फिर इसे ऐसे टू फोल्ड भी कर सकते हो, इस तरीके से रख करके, और फिर यहाँ पर आप लंबाई का निशान लगाए और फिर यहाँ से आप निशान लगा सकते हो। पर आपको कभी भी ये ध्यान रखना, ये जो किनारे वाली साइड है, आपको ये देखो, आपको इस तरीके से रख करके कभी भी cutting नहीं करनी है अरज की साइड से। ये किनारे वाली साइड हमारी ऊपर नीचे आ रही है ना, ऐसे नहीं आनी चाहिए कि आप यहाँ से सूट का निशान लगाना शुरू कर दे, ऐसा नहीं करना है। अगर आप ऐसा करोगे, ये होती है हमारी ओरेव वाली साइड। ये देखो, ये जो ऐसे खिंचती है, ये ओरेव वाली साइड होती है हमारी। तो अगर आपने अरज वाली साइड से बनाई ऐसे कुर्ती, तो आपकी टेढ़ी मेढ़ी जाएगी, बिल्कुल परफेक्ट कभी नहीं आएगी। तो ऐसा आपको कभी नहीं बनाना है। हमेशा क्या करना है, इस तरीके से ये जो किनारी वाली साइड है ये हमारी ऐसे आनी चाहिए। तो यहाँ से आपको ऐसे फोल्ड करना है और यहाँ से आपको लंबाई का निशान लगाना है, यहाँ से आपको चेस्ट और कमर और हिप इस तरीके से लगाना है। ऐसे आपको निशान हमेशा लगाना है, ये ध्यान रखना है। और ये जो बंद साइड है इसका आपको हमेशा ध्यान रखना है, बंद साइड अपनी तरफ रखनी होती है और यहाँ से आप इस तरीके से निशान लगाओगे सारे, क्योंकि ये वाली साइड बंद है, आपको कभी भी गलती से भी उल्टी साइड आपको निशान नहीं लगाने, मतलब इस साइड से जो खुली साइड है वहाँ से निशान नहीं लगाने हैं, ठीक।
तो ये देखिए, ये जो हमारा कपड़ा है, अब हम हमेशा क्या करते हैं, जो राइट साइड होती है ये हम अंदर रखते हैं और जो रॉन्ग साइड होती है कपड़े की उल्टी साइड वो हम ऊपर रखते हैं और रॉन्ग साइड ही हम हमेशा निशान लगाते हैं, ठीक है। राइट साइड हम कभी निशान नहीं लगाते हैं, सीधी साइड हमारी अंदर होती है और उल्टी साइड हमारी मतलब रॉन्ग साइड हमारी ऊपर होती है और रॉन्ग साइड ही हम हमेशा निशान लगाना, यहाँ पर निशान लगाते हैं और फिर cutting करते हैं। और cutting करने के बाद जब हम इसे सीधा करते हैं तो फाइनली हमारी इस तरीके से कुर्ती रेडी होती है। तो यहाँ से नीचे की साइड से हम, जैसे हमने कपड़ा रखा तो अब यहाँ से हम एक्स्ट्रा लेते हैं वो नीचे फोल्डिंग के लिए और फिर यहाँ से हम लंबाई लेंगे और इस तरीके से हम अपनी कुर्ती की cutting करना शुरू करते हैं, या अपनी प्लाजो हो या कोई भी कपड़ा हो, इस तरीके से हम cutting करना शुरू करेंगे, ठीक है। कपड़े के बारे में आपने इतना जाना, लंबाई हम कहाँ से लेते हैं, चौड़ाई हम कहाँ से लेते हैं, अरज हम किसे बोलते हैं। और अब यहाँ पर एक और चीज़ मैं आपको बताऊंगी, ये जो आपका कपड़ा है आपने टू फोल्ड किया इस तरीके से, ठीक है, ऐसे ही आपने टू फोल्ड कर दिया। अगर आपका साइज़ कम है, ठीक है, कम साइज़ है आपका, तो आप क्या कर सकते हो, इसे फोर फोल्ड करके भी, ऐसे करके भी यहाँ पर आप cutting कर सकते हो। ये अगर आपका साइज़ कम है तो ही आप ऐसा कर पाओगे। अगर आपके हिप चेस्ट यहाँ तक आ रहे हैं और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा यहाँ पर बच रहा है तो आप क्या करोगे, यहाँ पर कुर्ती का इस तरीके से एक ही बार में, तो इसमें क्या है आपका ना कम कपड़े में कुर्ती बन जाए, क्योंकि दोनों पल्ले आप एक साथ निकाल दोगे। यहाँ से लंबाई आपने ली, दोनों पल्ले आपने एक साथ cutting कर ली और ये दोनों फ्रंट और बैक दोनों यहाँ पर cutting हो गई, ठीक। पर अगर आपका साइज़ ज़्यादा है तो फिर आपको क्या करना है, आपको इस तरीके से कपड़ा रखना है, यहाँ से आपको लंबाई लेनी है, यहाँ से चौड़ाई लेनी है, ठीक है। चेस्ट और हिप आप यहाँ पर लगाओगे, एक पार्ट आपने यहाँ से कट कर दिया और दूसरा पार्ट फिर आपको इसके आगे से cutting करना है, तो उसके लिए फिर आपको ज़्यादा कपड़े की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये दो तरीके से हम cutting करते हैं। अगर साइज़ कम होता है तो फिर हम ऐसे फोर फोल्ड करके भी दोनों पल्ले एक साथ निकाल सकते हैं, ठीक है। ये तरीका हुआ हमारा cutting करने का। तो ये वीडियो थी beginners के लिए, जो भी रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं उनके लगभग मैंने सबके आंसर इस वीडियो में दे दिए हैं। और मेरे पास काफ़ी कमेंट आते थे अरज के बारे में पूछने के लिए कि अरज क्या होता है, तो उसका भी मैंने इसमें आपको आंसर दे दिया। जो चौड़ाई होती है उसे ही हम अरज बोलते हैं, इधर से हमारी लंबाई होती है। लंबाई की साइड से हम कपड़ा कितना भी ले सकते हैं। देखो ये पूरा हमारी लंबाई है कपड़े की और ये वाली जो है ये हमारी कपड़े की चौड़ाई है, ठीक है, इसे ही हम अरज बोलते हैं। ये जो दोनों किनारे वाली साइड मिलती है यहाँ पर, इसका आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस थे जिनका मैंने आज इस वीडियो में आंसर दिया। इसके अलावा आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं सभी का आपका रिप्लाई ज़रूर करूंगी। और अगर आप स्पेशल किसी चीज़ पर, किसी टॉपिक पर वीडियो चाहते हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, ठीक है। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर जा कर के फॉलो कर लें और अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और और इस तरह की beginners के लिए सभी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पर आप बने रहिए। तो आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना, कमेंट करना, शेयर करना। तो आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।